नमस्कार प्यारे साथियों, एक बार फिर से आप सभी दोस्तों का इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत है। तो जैसे कि आप देख रहे हो, असिस्टेंट लाइनमैन में एक और बड़ी अपडेट आप सभी को मिल रही है। देखिए क्या कुछ इसके अंदर पूरी अपडेट है, हम पढ़ के सुनाते हैं आपको। एलम भर्ती में नहीं मिल रहा फिंगरप्रिंट, पुलिस ने किया गिरफ्तार। यहाँ पर क्या कुछ कार्रवाई हुई है देखिए ध्यान से। रामफल ने सेटिंग करना करवा संजय की जगह बैठाया था दूसरा उम्मीदवार। ये रामफल की आपने स्टार्टिंग से ही न्यूज़ आपने पढ़ी थी, बिठमड़ा जो है वो गांव से थे और काफ़ी जो है वो सीटर पर कार्रवाई चल रही है। तो लगभग जो सीटर पर कार्रवाई चल रही है वो नाम इन्हीं का आ रहा है। यहाँ पर देखिए आगे क्या कुछ है, पूरी हम पढ़ते हैं इस न्यूज़ को। असिस्टेंट लाइनमैन भर्ती फर्जीवाड़ा मामले में एसआईटी ने रविवार को हिसार निवासी संजय तिवारी को गिरफ्तार किया। पुलिस आरोपी को सोमवार को जिला अदालत में पेश करेगी। एसपी विजय कुमार नेहरा ने बताया कि सेक्टर पाँच परेड ग्राउंड में एलम भर्ती को लेकर सत्यापन चल रहा है, यानी कि डॉक्यूमेंट वहां पर चल रहा है। तो दस्तावेज सत्यापित करवाने के लिए आरोपी संजय तिवारी संजय तिवारी जो आरोपी है वो भी वहां डॉक्यूमेंट चेक करवाने पहुंचे तो फिंगरप्रिंट उनका क्या मैच नहीं हुआ। मैच नहीं हुआ तो वहाँ पर जो स्टाफ के जो सदस्य हैं उन्होंने क्या पुलिस को सूचना दी और पुलिस ने क्या केस दर्ज कर आरोपी संजय तिवारी को गिरफ्तार कर लिया है। इस तरह से क्या है, जो संजय ने बताया कि वह गांव बोबुआ थाना बरवाला जिला हिसार का रहने वाला, यानी कि हिसार का ये जो है वो व्यक्ति है। और आप सभी ने देखा है जो बिठमड़ा गांव के जो रामफल है वो भी हिसार से ही संबंधित है। तो हिसार के काफ़ी सीटर क्या है पकड़े गए हैं, आप सभी को पता भी है। तो एलम भर्ती में कम से कम ये सुनने को आ रहा है भी कम से कम क्या है 200 प्लस सीटर आराम से इसके अंदर मिलेंगे। अभी तक लास्ट में पता चलेगा भी कितने जो है वो उम्मीदवारों ने डॉक्यूमेंट चेक नहीं करवाया है, क्योंकि पुलिस की भर्ती में भी क्या इतने जो है वो सीटर पर कार्रवाई हुई है, तो एलम भर्ती में भी क्या है बिल्कुल कार्रवाई चल रही है। काफ़ी अच्छी न्यूज़ है आप सभी के लिए ये। यहाँ पर देखिए आगे क्या कुछ दे रखा है। आरोपी कुलदीप जिला फतेहाबाद से आठ लाख रुपए में की थी। कुलदीप ने अपने जानकार रामफल से मिलकर किसी अन्य युवक से परीक्षा दिलवाई थी। एसपी विजय नेहरा ने बताया कि परीक्षा देने वाले आरोपी की तलाश की जा रही है। पुलिस बत्तीस आरोपियों को गिरफ्तार कर चुकी है। ठीक है, तो ये न्यूज़ थी आप सभी को। सीटर पर जो कार्रवाई चल रही है बढ़िया चल रही है कार्रवाई। हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन सही से सिस्टम चल रहा है सब कुछ। तो उम्मीद करते हैं जो भी स्टूडेंट एलम के अंदर लगे, बिल्कुल क्या है मेहनत वाले, जो मेहनत करने वाले बच्चे हैं उन्हीं का नाम इसमें आना चाहिए। ठीक है, जो फर्जी उम्मीदवार है उनका लिस्ट से नाम बिल्कुल बाहर, उन पर केस वगैरह दर्ज होना चाहिए। तो चलिए मिलते हैं next. Thank you very much.